हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Vivek Singh Rathore है और आज के इस सेशन में मैं कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करने वाला हूँ जो इलेक्ट्रॉनिक्स के कोई भी एग्ज़ाम में बहुत बहुत इम्पोर्टेंट है और ख़ासकर अभी जो MPPSC DSP radio आने वाला है उसके लिए तो मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। मैं खुद अभी तीन महीना पहले CGPSC के DSP RADIO में मैं सेलेक्ट हुआ हूँ और उसमें मेरा रैंक फर्स्ट था। तो अपने एक्सपीरियंस के आधार पे कि क्या क्वेश्चन पढ़ने चाहिए, क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं, क्या कॉन्सेप्ट लगाना चाहिए, किस टाइप से टेक्निक यूज़ करना चाहिए, उस हिसाब से मैं ये वीडियो आप लोगों के लिए लेके आया हूँ। तो होप आप लोगों को ये क्वेश्चन, ये वीडियो पसंद आएगा और आप लोगों को इसको मतलब आ, जैसे ये दस क्वेश्चन आज मैं अभी इस वीडियो में डिस्कस करूँगा, आपको पसंद आएगा तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा कि आपको और इस टाइप के वीडियो चाहिए या मतलब आपकी क्या डिमांड है, उस हिसाब से उस वो रिक्वायरमेंट को मैं कोशिश करूँगा पूरी होने की, क्योंकि अभी तक मेरी मतलब जब तक मेरी ज्वाइनिंग आएगी तब तक मैं कम से कम आप लोगों की इस तरीके से हेल्प कर सकता हूँ। ठीक, तो चलिए स्टार्ट करते हैं और अगर आपको पसंद ज़रूर आएगा तो बिल्कुल लाइक ज़रूर करिएगा इस वीडियो को। ठीक, तो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। तो फर्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। इसमें मैं ऐसा कोशिश किया हूँ कि थोड़ा मिक्स टाइप के क्वेश्चंस रखने का, ऐसा नहीं है कि ज़रूरी नहीं है कि एक ही सब्जेक्ट के ही पूरे क्वेश्चन हैं, ऐसे मिक्स टाइप, क्योंकि एग्जाम में भी मिक्स क्वेश्चन आने वाले हैं, तो आप लोगों को इसमें भी मैं कोशिश किया हूँ कि दस क्वेश्चन है वो थोड़े मिक्स्ड वेराइटी के हैं। ठीक, और ऐसे मैं सीरीज लेके आऊँगा आगे। तो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है the strain gauge should have. ठीक, इसमें पहले दे रखा है कि हाई गेज फैक्टर होना चाहिए, लो रेजिस्टेंस टेम्परेचर कोफिशिएंट होना चाहिए या हाई रेजिस्टेंस होना चाहिए। तो इसमें ऑप्शन दिया है कि वन एंड टू सही है, one and three, two and three और वन टू एंड थ्री। तो आपको मैं बता देता हूँ कि देखिए जो, जो स्ट्रेन गेज होता है हम लोग मेजरमेंट में इस्तेमाल करते हैं स्ट्रेन गेज को, नाम ही से समझ में आ रहा है स्ट्रेन है, इसमें गेज फैक्टर वगैरह होता है। तो इसमें ये बोल रहा है कि देखिए हाई गेज फैक्टर होना चाहिए, तो हाँ बिल्कुल, अगर आप स्ट्रेन गेज की प्रॉपर्टी को समझते हैं तो उसकी गेज फैक्टर बहुत हाई होना चाहिए, मतलब कि ज़्यादा रेजिस्टेंस का चेंज, मतलब जो चेंज इन रेजिस्टेंस है वो ज़्यादा स्ट्रेन में होना चाहिए। ठीक, तो हाई गेज फैक्टर होना ही चाहिए बिल्कुल। रेजिस्टेंस टेम्परेचर कोफिशिएंट मतलब कि जो रेजिस्टेंस है उसका टेम्परेचर पे क्या डिपेंडेंट है, तो वो जो वो रेजिस्टेंस पे जो टेम्परेचर का कोफिशिएंट है वो कम होना चाहिए, मतलब टेम्परेचर के कारण रेजिस्टेंस का चेंज नहीं होना चाहिए। और तीसरा है कि हाई रेजिस्टेंस होना चाहिए स्ट्रेन के लिए। तो स्ट्रेन गेज की तीनों प्रॉपर्टी बिल्कुल सही है, इसके लिए इसका आंसर डी ऑप्शन होना चाहिए, वन टू एंड थ्री वाला। ठीक, तो I hope इस क्वेश्चन से आपको स्ट्रेन गेज की कुछ चीज मतलब रिवाइज हुआ होगा। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी एक मेजरमेंट का क्वेश्चन है जिसमें लिखा हुआ है कि एक जीरो से डेढ़ सौ वोल्ट वोल्ट मीटर है जिसका एक्यूरेसी जो है guaranteed accuracy one percent full scale reading का है। अब ये जो वोल्ट मीटर है ये वोल्टेज 83 वोल्ट को मेजर करता है, तो इसका लिमिटिंग एरर क्या होगा? आपको मैं अपने एक्सपीरियंस के आधार पे बता रहा हूँ कि इस टाइप का जो क्वेश्चन है लिमिटिंग एरर का और इस वैरायटी का क्वेश्चन आपको हर एग्जाम में, इसरो में, IES में, इस MPPSC में, CGPSC में आपको देखने को ही मिलता है ये क्वेश्चन, ठीक है, बार्क वगैरह के एग्जाम में। तो ये क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करते हैं, सिंपल सा बात है। देखिए गारंटीड एक्यूरेसी कितना है, 1% of full scale reading. Full scale कितना है, 150 वोल्ट। 150 वोल्ट का 1% इसकी गारंटीड एक्यूरेसी है, तो 1% ऑफ 150 वोल्ट कितना होगा, 1.5 वोल्ट। सिंपल सा बात है। तो 1.5 वोल्ट की गारंटीड एक्यूरेसी। अब ये बोल रहा है कि वोल्टेज 83 वोल्ट मेजर किया गया है, मतलब मेजर करने की कोशिश की गई है, तो अब लिमिटिंग एरर निकालिए। तो ये जो एक्यूरेसी आया ना वन, 1.5 वोल्ट इसका, तो 1.5 वोल्ट आउट ऑफ 83 वोल्ट आपकी लिमिटिंग एरर होगा। तो मतलब 1.5 डिवाइडेड बाय 83 आप कर देंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। और परसेंटेज में निकालना है तो उसको 100 से मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो आप इसको देखिए बिना कैलकुलेटर के आप इसको सॉल्व करेंगे, आप बोलेंगे 1.5 डिवाइडेड बाय 83, अरे मैं कैसे सॉल्व करूं और टाइम कम है, तो आप सिंपल मान लीजिए ना 1.5 को आप और परसेंटेज में करेंगे तो 100 मल्टीप्लाई करेंगे, तो आप सिंपल उसको अभी 1.5 को 150 मान के चलिए और नीचे 83 है, तो आप कैसे करेंगे, वन एटी, एटी थ्री मतलब सेवेंटी फाइव टू ज़ा वन फिफ्टी होता है और नीचे आपका 83 मतलब 75 से ज़्यादा, तो आप उसको आप मान के चलिएगा कि 2 के आसपास होगा, मतलब आप इसको मतलब रफ कैलकुलेशन करेंगे तो 2 के आसपास परसेंटेज आएगा। तो आप यहाँ से आप इसको ऐसा अनुमान लगा सकते हैं, मतलब आप इसको सॉल्व किया जा सकता है, फिर उसको 100 से जो मल्टीप्लाई करना है वो तो आप कर सकते हैं, ठीक। तो इसका जो आपका आंसर आएगा वो आप इसको इस हिसाब से सॉल्व कर सकते हैं। सिंपल क्या करना है, 1% ऑफ 150 वोल्ट, तो आप सॉल्व करेंगे one percent, one by hundred into one fifty into आपका 83, ठीक है। आप इसको सॉल्व, सॉरी डिवाइड बाय फिर 83 कर लेंगे और इंटू 100 कर लेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा इस टाइप का क्वेश्चन। कुछ भी होगा, कोई भी फुल स्केल रीडिंग होगा, आपको वैसे ही कर लेना है इसको। जैसे 2% होता है तो two by hundred into one fifty कर लेते हैं, ठीक है। फिर जो भी वोल्ट आता है उसको दैट वोल्ट डिवाइडेड बाय ये जो मेजर किया गया है वो वोल्ट, ठीक है, तो आपका आंसर आ जाता है सिंपल। तीसरा, हम्म, तीसरा है ट्रू आरएमएस जो होता है रिस्पॉन्डिंग वोल्ट मीटर सेंसेस, ठीक है। तो जो true RMS value volt meter के द्वारा या इसके द्वारा मेजर किया जाता है, क्या सेंस करता है, तो आपको पता है कि RMS root mean square value वो actually square value of RMS value. देखिए रूट मीन स्क्वायर वैल्यू है, उसका स्क्वायरिंग करेंगे तो नॉर्मल जो आ जाता है वोल्ट, ठीक है। तो ये ट्रू आरएमएस जो वोल्ट मीटर को रिस्पॉन्ड करता है वो सेंस करता है इसका square of the RMS value of voltage, ठीक, ये ध्यान रखिएगा। ये सारे क्वेश्चन आए हुए क्वेश्चन है ना, मैं आपको ऐसे ही कोई भी रैंडम क्वेश्चन नहीं कर, बता रहा हूँ। ये सारे क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो एग्जाम्स में आए हुए हैं, IES वगैरह में आए हुए हैं और बहुत सारे अलग-अलग एग्जाम में हैं, और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसलिए ये सब मैं डिस्कस कर रहा हूँ, ठीक। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आपका एक क्वेश्चन बोलता है कि bandwidth of digitally recorded signal, जो डिजिटली रिकॉर्डेड सिग्नल होगा वो किस पे डिपेंडेंट होता है, उसका बैंडविड्थ। मतलब आप कोई भी डिजिटली रिकॉर्ड करते हैं सिग्नल को, उसका जो बैंडविड्थ होता है वो किस पे डिपेंड करता है। तो आपको पता होगा जब डिजिटली रिकॉर्ड करते हैं कोई भी चीज़ को तो सबसे पहले हम लोग सैम्पलिंग करते हैं एनालॉग को, कोई भी चीज़ को। तो अपन जब सैम्पलिंग करते हैं तो नाइक्विस्ट क्राइटेरिया को फॉलो करते हैं। तो आपको ये याद रखना है कि किस फ्रीक्वेंसी पे वो सैंपल हो रहा है। तो इसका सीधा सीधा आंसर है कि भैया डिजिटली रिकॉर्डेड सिग्नल है उसका बैंडविड्थ किस पे डिपेंडेंट है, the frequency at which signal is sampled. तो B option is the right answer. ठीक, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। ये बोलता है कि जब while measuring the voltage developed by thermocouple, thermocouple एक टेम्परेचर मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट है, ठीक है। थर्मोकपल, इसमें ध्यान रखिएगा, थर्मो मतलब हीट होता है, कपल मतलब यहाँ डिफरेंस इन टेम्परेचर, एक हॉट जंक्शन एक कोल्ड जंक्शन के बेसिस पे अपन इसका टेम्परेचर मेजर करते हैं। तो while measuring the voltage developed by thermocouple it is found that there is always an offset voltage. हमेशा एक ऑफसेट वोल्ट, ऑफसेट वोल्टेज क्या होता है, जैसे हम लोग कुछ भी चीज़ को नहीं नापते, जैसे एक डिवाइस है उसमें हम लोग कोई सिग्नल नहीं दे रहे हैं फिर भी आउटपुट आ रहा है, तो उसको ऑफसेट वोल्टेज बोलते हैं, है ना। तो वैसे ही यहाँ पे है, it is found that there is an always an offset voltage. तो वो क्यों होता है, मतलब अगर आप कोई वोल्टेज को थर्मोकपल में डेवलप हुआ है उसको आप नापने जाते हैं तो हमेशा एक ऑफसेट वोल्टेज उसमें देखने को मिलता है, तो वो क्या चीज़ का है। तो आपका देखिए उसका आंसर ये है कि ऐसे तो चारों ऑप्शन है, लेकिन इसका आंसर है a voltage across a thermocouple even at very low temperature. ठीक है, मतलब एक लो टेम्परेचर में, जो बहुत लो टेम्परेचर में भी क्या है, थर्मोकपल में एक वोल्टेज डेवलप हो जाता है, तो उसका आंसर ये है। ठीक है, A option is the correct answer. उसके बाद नेक्स्ट में आते हैं, which of the following is not electromagnetic in nature. अब ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि इनमें से कौन सा जो रेज है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक नहीं है। तो आपको बता देता हूँ, जैसे यूवी रेज, अल्ट्रावायलेट रेज हो, एक्स रेज हो, गामा रेज हो, ये सब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक के नेचर में आता है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक का जब फ्रीक्वेंसी रेंज आप देखते हैं तो आप बिल्कुल विजिबल रेंज देखते हैं, आप ये UV rays, X rays, gamma rays, radio frequency, VHF, सारा चीज़, माइक्रोवेव, ये सब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इन नेचर होता है। लेकिन ये जो कैथोड रे होता है, ये रेज है वो आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक नेचर के नहीं होते। तो इस बात को याद रखिएगा, एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक, तो इस चीज़ को याद रखिएगा। फिर एक क्वेश्चन ये है कि एक कॉइल है, ठीक, एक कॉइल है जिसका इंडक्टेंस एल की वैल्यू टू हेनरी दे रखा है, इंडक्टेंस की वैल्यू, और उसका रेजिस्टेंस है उसकी वैल्यू वन ओम दे रखा है, is connected to a ten volt battery. ठीक है, ये टेन वोल्ट बैटरी के साथ इसको कनेक्ट करते हैं विथ नेग्लिजिबल इंटरनल रेजिस्टेंस।
उसका कोई भी इंटरनल रेजिस्टेंस नहीं है। तो उस जो अब देखिए इंडक्टेंस है तो इंडक्टेंस में मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगा ही होगा। इंडक्ट जैसे कैपेसिटेंस में इलेक्ट्रिक फील्ड होता है, स्टोर होता है, और इंडक्टेंस में मैग्नेटिक फील्ड स्टोर होता है। तो जो एनर्जी है मैग्नेटिक फील्ड की जो स्टोर हो रही है वो कितनी होगी? तो आपको इसका फॉर्मूला पता होना चाहिए कि जो अमाउंट ऑफ एनर्जी है जो मैग्नेटिक फील्ड में स्टोर होती है वो half into L into I square होता है। तो हाफ इंटू एल, एल आप दे रखा है टू हेनरी, और आई आपको निकाल सकते हैं कि देखिए I current है तो करंट होता है voltage by resistance, V is equal to I R होता है, तो ten volt divided by one ohm मतलब टेन, तो half into two into ten square आप करेंगे तो सीधा सीधा हंड्रेड आ जाएगा, तो hundred joule is the correct answer, simple answer. तो ये एकदम इजी इजी क्वेश्चन है और यही सारे क्वेश्चन आए हुए एग्जाम में, तो बताइए आप आराम से बना ही सकते हैं इसको। फिर एक क्वेश्चन है reflectometer consist of. Reflectometer actually directional coupler का वो एक एप्लीकेशन है रिफ्लेक्टोमीटर। तो उसमें क्या होता है, तो एक्चुअली रिफ्लेक्टोमीटर में दो डायरेक्शनल कपलर को कंबाइन किया जाता है, दो डायरेक्शनल कपलर को कंबाइन करते हैं उससे एक रिफ्लेक्टोमीटर बनता है। तो इसमें चार ऑप्शन यही था कि दो डायरेक्शनल कपलर है या वन डायरेक्शनल कपलर, एक आइसोलेटर है या एक सर्कुलेटर है। तो ध्यान रखिएगा कि एक रिफ्लेक्टोमीटर क्या होता है, दो डायरेक्शनल कपलर से बनता है मिलके, ठीक। उसके बाद ये है कि आपका एक ट्रांसमिशन लाइन है, एक ट्रांसमिशन लाइन है जिसका कैरेक्टरिस्टिक इंपिडेंस आपका 600 ओम दे रखा है, Z naught आपको दे रखा है, उसका लेंथ 500 मीटर है, ठीक। मतलब एक ट्रांसमिशन लाइन है जिसका कैरेक्टरिस्टिक इंपिडेंस 600 ओम है, उसका लेंथ 500 मीटर है। अब इस लाइन को दो भाग में तोड़ दिए, मतलब ये जो 500 मीटर का लाइन था उसको दो भाग में तोड़ दिए, ठीक है, ढाई सौ ढाई सौ मीटर में मान लीजिए तोड़ दिए। अब इसमें Z naught की वैल्यू क्या होगी हर हाफ के लिए, मतलब एक 250 मीटर और एक 250 मीटर में दोनों के में Z naught की वैल्यू क्या होगी, ठीक। तो देखिए इसमें आपको ये प्रॉपर्टी याद रखना है कि कोई भी ट्रांसमिशन लाइन की कैरेक्टरिस्टिक इंपिडेंस उसके लेंथ पे डिपेंडेंट नहीं होती, ठीक है। Z naught की वैल्यू जो होती है वो उसके लेंथ पे डिपेंडेंट नहीं होती, ठीक। उन लोगों का रिलेशन होता है भले, मतलब कि Z naught क्या होगा, लैम्डा बाय फोर होगा क्या, उसकी जो Z naught की वैल्यू है, लेकिन लेंथ पे डिपेंडेंट नहीं होती। तो इसलिए अगर उसको दो भाग में तोड़, मतलब तोड़ भी देते हैं अगर लाइन को, तो उसका Z naught तो चेंज नहीं होगा ना, इसलिए इसका आंसर होगा Z naught ही होगा। मतलब ट्रांसमिशन लाइन अगर 500 मीटर का है तो भी Z naught है, तो अगर वो उसको तो, दो भाग में तोड़ दिए या चार भाग में तोड़ दिए तो भी उसका Z naught ही होगा। तो ये चीज़ को याद रखिएगा।
ठीक, ये लास्ट क्वेश्चन है इस सेशन का। इसमें क्या है, ये पूछ रहा, बोल रहा है कि एक प्लेन वेव है जो कि पॉजिटिव एक्स दिशा में ट्रेवल कर रहा है in a lossless unbounded medium. ठीक, एक लॉसलेस जो बिना लॉस के एक अनबाउंडेड मीडियम है जिसमें परमिएबिलिटी द सेम, उसकी जो परमिएबिलिटी है वो सेम है एज अ फ्री स्पेस और परमिटिविटी जो है वो nine times that of free space है। ठीक है, एक प्लेन वेव है जो कि पॉजिटिव एक्स दिशा में ट्रेवल कर रहा है in a lossless unbounded medium having permeability the same as the free space and permittivity nine times that of free space। ठीक, अब फेस वेलोसिटी ऑफ वेव निकालिए। देखिए ये ऐसी टाइप का क्वेश्चन मेरे भी एग्जाम में आया था, CGPSC में भी और MPPSC में भी आने के फुल चांसेस है। सिंपल, और इसका आंसर सॉल्यूशन एकदम सिंपल होता है। क्या होता है, फेस वेलोसिटी ऑफ वेव निकालना है। ठीक है, कोई भी वेव का फेस वेलोसिटी निकालना है। फेस वेलोसिटी क्या होता है, c by under root of epsilon आप बोल सकते हैं। यहाँ पे सीधा एप्सिलॉन की वैल्यू नाइन दे रखा है तो, और सी की वैल्यू है three into ten to power eight, तो three into ten to power eight divided by under root nine करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा three into ten to power eight divided by three, जिसका आंसर होगा simple ten to the power three three कटेगा टेन टू पावर एट। तो देखिए अगर एक प्लेन वेव है जिसकी वेलोसिटी मतलब जो स्पीड है वो आपका three into ten to power eight है, वो अगर ऐसे मीडियम में चले जाए जिसकी परमिटिविटी नाइन टाइम्स है फ्री स्पेस से, तो उसकी जो रफ्तार है, फेस वेलोसिटी है वेव की, वो मतलब three into ten to power eight से सीधा टेन टू the power eight में आ जाएगा, तीन गुना कम हो जाएगा। तो ये इसका करेक्ट आंसर है। तो ये टोटल दस क्वेश्चन थे जिसमें से मेनली आपके इलेक्ट्रोमैग्नेटिक्स से क्वेश्चन थे और मेनली आपके आ, क्या बोलते हैं उससे क्वेश्चन थे, मेजरमेंट और इंस्ट्रूमेंटेशन वगैरह से क्वेश्चन थे। तो मैं ऐसे और भी वीडियोस लेके आऊँगा और आगे के सेशन में आपको ऐसे ही दस दस क्वेश्चन का कुछ कुछ प्रैक्टिस कराते रहूँगा। ठीक है, तो मैं उम्मीद करता हूँ, इस उम्मीद से इस वीडियो को बना रहा हूँ कि आपका कुछ एरिया मतलब इलेक्ट्रॉनिक्स का एरिया रिवाइज हो जाएगा। ठीक है, ऐसा तो नहीं है कि ये दस क्वेश्चन ही आपके पूरे सिलेबस का पार्ट है, लेकिन ऐसे आप हर वीडियो को देखेंगे तो आपको कुछ क्वेश्चंस, कुछ कॉन्सेप्ट आपके रिवाइज होते चले जाएंगे। ठीक है, तो आई होप आपको पसंद आया होगा। ठीक है, तो इस वीडियो के लिए इतना ही काफ़ी है। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।